चार्जिंग यहाँ पे कनेक्टेड दिखा रहा है, यानी ये प्रॉब्लम जो है हमारा सॉल्व हो चुका है। Hi dear student, Multitech Institute में आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे पास एक एसर का लैपटॉप है और इस ये जो मॉडल है हमारे पास इंस्पायर 1722 का मॉडल है और जिसके अंदर लैपटॉप में जो प्रॉब्लम आ रहा है, यानी चार्जर जैसे ही हम प्लग इन कर रहे हैं तो ये चार्जर जो है लैपटॉप में कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। तो चलिए आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और भी प्रैक्टिकली मैं आपको बताऊंगा इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं कि इसमें किस टाइप का प्रॉब्लम आ रहा है। तो इस बोर्ड में मैं दिखाता हूं कि प्रॉब्लम क्या आ रहा है। तो मैंने यहाँ से जो चार्जर है वो चार्जर को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर रखा हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मैंने चार्जर को कनेक्ट कर रखा है। बट लेकिन जैसे मैं प्लग इन अनप्लग करता हूँ कुछ भी, तो यहाँ पर देखिए कोई भी मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर चार्जर जो है कनेक्ट नहीं हो रहा। और इसमें एक बेनिफिट की ये बात है कि जब मैं बैटरी को रिमूव कर देता हूँ तो चार्जर से भी हमारा लैपटॉप ऑन होता है। ये देखिए मैंने बैटरी को रिमूव कर दिया है यहाँ पर, और उसके बाद जैसे ही मैं बैटरी को दोबारा प्लग करता हूँ तो ये चार्ज होना स्टार्ट हो गया। यहाँ पर देखिए एलईडी भी ग्लो कर गया, यहाँ पे चार्जिंग भी कनेक्ट हो गया। तो यानी इस कंडीशन में ऐसा हमारे पास प्रॉब्लम जो है किस वजह से आता है और कहाँ से इसको ठीक कर सकते हैं, वो चीजें मैं आपको बताऊंगा। जैसे देखिए बैटरी पे भी चल रहा है, इसको मैं कनेक्ट कर रहा हूं तो फिर एलईडी चला गया। तो यानी ये सिचुएशन है इसके अंदर। यानी लैपटॉप में अगर कहेंगे कि हाँ ऐसा प्रॉब्लम वोल्टेज सेक्शन से रिलेटेड, लेकिन ऐसा भी नहीं है, एडेप्टर से भी हमारा लैपटॉप जो है वो चल रहा है। जैसे मैं फिर से दोबारा मैं आपको दिखाता हूँ कि बैटरी को मैं दोबारा इसे यहाँ पे रिमूव करता हूँ। बैटरी को मैंने यहाँ से निकाल दिया और एडेप्टर से ही लैपटॉप को ऑन करता हूँ। देखिए तो एडेप्टर से भी लैपटॉप ऑन हो रहा है हमारा। और उसके बाद जब मैं बैटरी इस पे लगाता हूँ तो बैटरी हमारा काम करता है। देखिए चार्जिंग उठा लिया यहाँ से। तो ये प्रॉब्लम एक्चुअल में आता कहाँ से है और इसको किस तरीके से ठीक करेंगे, वो सारे चीजें मैं आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में। तो चलिए देखते हैं इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं पहले लैपटॉप को हमें ओपन करना होगा, तो मैं यहाँ से चार्जिंग अनप्लग कर लेता हूँ और पहले इसको शट डाउन कर लेते हैं। शट डाउन करने के बाद इसको बोर्ड बाहर निकालेंगे लैपटॉप से। तो यहाँ से मैं बैटरी को ओपन कर लेता हूँ। तो बैटरी भी यहाँ पे रख देते हैं, हार्ड ड्राइव भी मैं निकाल देता हूँ यहाँ से, और जितना भी यहाँ से एलवीडीएस केबल है इसको भी यहाँ से रिमूव करेंगे। और ये सारे केबल जो है जितने भी कनेक्ट हैं उस सब मैं डिस्कनेक्ट कर देता हूँ और इस बोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं।
यहाँ पे मैंने बाहर निकाल दिया इस बोर्ड को। तो देखिए इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो अभी क्या हो रहा है कि इस बोर्ड में एक्चुअल प्रॉब्लम है किस चीज़ का, तो जैसे मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर ये अडेप्टर है। अभी क्या हो रहा है इसके अंदर, और ये हमारा बैटरी भी है। मैं आपको समझाता हूँ इस प्रॉब्लम के बारे में कि एक्चुअल में इसका प्रॉब्लम है किस चीज़ का। इसको मैं वोल्टेज पे सेट कर लेता हूँ और यहाँ से मैं अडेप्टर को लगा देता हूँ। इसे लगा दिया तो इससे हो क्या रहा है कि कॉमन पॉइंट पे जो 19 वोल्ट की सप्लाई है, जो देखेंगे यहाँ से आप 19 वोल्ट की सप्लाई यहाँ पर क्या है, बन रहा है अभी, ठीक है। तो इस कंडीशन में लगाऊंगा तो ये चार्जिंग का एलईडी ग्लो होगा बैटरी से। देखिए अभी ये ग्लो हो रहा है, यानी चार्ज उठा लिया है। अब मैं इसको एडेप्टर को निकाल के दोबारा लगाता हूं तो इसका एलईडी ग्लो होना बंद हो गया, क्योंकि ये चार्ज दोबारा से उठा नहीं पा रहा है। देखिए यहाँ पर कॉमन पॉइंट है, कॉमन पॉइंट पर सप्लाई देखिए क्या हो गया, 11 वोल्ट हो गया। कौन सा वोल्ट हो गया, 11 वोल्ट, यानी बैटरी का वोल्टेज आ रहा है यहाँ पर। किसका वोल्टेज आ रहा है, बैटरी का, क्योंकि एडेप्टर को रिमूव करते हैं तो ये क्या हो रहा है, बैटरी का ही वोल्टेज आ रहा है यहाँ पर। लगाने के बाद यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं हो रहा है। तो इस कंडीशन में दो चीजें यहाँ पर देखेंगे कि डिस्चार्जिंग मॉस्फेट लगा हुआ, डिस्चार्जिंग मॉस्फेट के गेट पे यानी सप्लाई होना चाहिए 19 वोल्ट। कितना होना चाहिए, 19 वोल्ट, क्योंकि यहाँ पर लो है, यहाँ पर क्या है, लो है, क्योंकि यहाँ पर पी चैनल का मॉस्फेट लगाया गया है, तो लो है तो इसका तो गेट इनेबल हो रखा है, क्योंकि अब जब हाई वोल्टेज देंगे तो ये मॉस्फेट क्या होना चाहिए, डिसेबल होना चाहिए। यानी एडेप्टर लगाने के बाद ये मॉस्फेट जो है डिसेबल नहीं हो पा रहा है, जिस वजह से चार्ज बैटरी का ही वोल्टेज यहां तक कंटिन्यू पहुंच रहा है, जिस वजह से आपका यहां पर कॉमन पॉइंट पर जो सप्लाई है वोल्टिन का सप्लाई अप नहीं हो पा रहा है, यानी वोल्टिन का गेट ही इनेबल नहीं हो पा रहा है। तो उस कंडीशन में प्रॉब्लम कहां से होता है, तो चलिए मैं स्मेटिक में आप लोगों को दिखाता हूं। ऑलरेडी मैंने इसका स्मेटिक डाउनलोड कर रखा है, तो इस स्मेटिक के थ्रू हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पर जैसे कि मैं देख पा रहा हूं कि वोल्टिन सेक्शन में इसके में एक में यहाँ पर क्या लगा हुआ है, डायोड लगा हुआ है, और ये जनरल डायोड है, और यहाँ पर एक मॉस्फेट लगा हुआ है जो पी चैनल का है। कौन सा है, पी चैनल का है। और यहाँ पर मैं सप्लाई चेक करूंगा कि ये डायोड तक सप्लाई पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा। मॉस्फेट का गेट इनेबल नहीं होगा, जिस वजह से यहाँ पर सप्लाई नहीं पहुंच रहा होगा। यानी इसके अंदर जो मेन खेल होता है इस ट्रांजिस्टर का होता है, क्योंकि बैटरी ऑन, ये देख रहे हैं बैटरी ऑन का सिग्नल है, ये आपका डिस्चार्जिंग सेक्शन का जो मॉस्फेट होता है वहां से आता है।
बैटरी ऑन, यहाँ पर देख रहे हैं कि 19 वोल्ट की सप्लाई जैसे इस पे आएगा तो ये क्या हो जाना चाहिए, यहाँ पर 19 वोल्ट आ जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर 19 वोल्ट आएगा तो यही 19 वोल्ट की सप्लाई जब यहाँ पर निकलेगा तो यही सप्लाई फिर कहाँ चला जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, आपके पास यहाँ पर आ जाएगा। यानी ये सप्लाई अगर फाइनली देखा जाए तो यहाँ आने के बाद ये सप्लाई जीरो होना चाहिए। क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। अगर जीरो नहीं होगा तो इसका गेट इनेबल नहीं होगा, क्योंकि ये ट्रांजिस्टर जो काम कर रहा है वो स्विचिंग का काम कर रहा है। किसका काम कर रहा है, स्विचिंग का काम कर रहा है, क्योंकि ये स्विच नहीं करेगा तो ये फिर भी इस बोर्ड में ये दिक्कत आएगा। तो देखते हैं कि बोर्ड में कहां से ये दिक्कत आ रहा है, तो ट्रेसिंग करने के बाद पता चलेगा। तो यहां से हम लोग जो चेक करेंगे वो वोल्टिंग सेक्शन से स्टार्ट करेंगे। जैसे कि देख रहे हैं कि यहाँ पर जैसे मैं बैटरी को लगा रहा हूँ, बैटरी को लगा दिया पहले मैंने, और यहाँ से कॉमन पॉइंट तक सप्लाई पहुंच रहा है, जो कि इस मीटर में आप देख पाएंगे कि क्या सप्लाई बन रहा है और क्या नहीं बन रहा है। तो यहाँ से मैं अगर चेक करूँ वोल्टेज पे लगा के, चेक करने के बाद देखेंगे कि कॉमन पॉइंट पे जो सप्लाई है वो बैटरी का सप्लाई है। हमेशा देखता हूँ मैं काफ़ी लोगों को कि ऐसे चेक करके वो छोड़ देते हैं। और यहाँ पर देखिए कि ये मॉस्फेट भी लगा हुआ है, जो वोल्टिंग सेक्शन का ये मॉस्फेट है, जो कि आपने देखा था कि मॉस्फेट पी क्यू फोर जो देख पा रहे हैं स्मेटिक के अंदर पी क्यू फोर जो लगा हुआ है, यानी ये वाला जो मॉस्फेट है हमारा ये। तो इससे आपके पास क्या होगा कि अगर इस पी आर रजिस्टर से ये मॉस्फेट भी जब खराब होगा तब भी इस प्रॉब्लम आपके पास जो अभी मैं दिखाया था कि बैटरी निकालने के बाद और लैपटॉप को ऑन करते तो ऑन हो जाता है, फिर दोबारा एडेप्टर लगाते तो एडेप्टर से भी ऑन होता है और चार्जिंग भी नहीं उठाता। तो उस कंडीशन में इस मॉस्फेट के रीजन से होता है, और दूसरा हमने आपको ये बताया कि इस ट्रांजिस्टर के रीजन से होता है। ये दो चीज से होता है कि यानी 19 वोल्ट की सप्लाई यहाँ होना चाहिए लेकिन इस साइड नहीं होना चाहिए 19 वोल्ट की सप्लाई। अगर यहाँ भी होगा तो भी आपका सर्किट में क्या आएगा, फॉल्ट होगा। तो चलिए देखते हैं इस बोर्ड में कि कहां पर ये फॉल्ट है। देखिए कि ये पीआर पे सप्लाई 19 वोल्ट की बन रहा है, बन रहा है और यहाँ पर देखिए इसके ड्रेन पे सप्लाई आ रहा है और इसके जो सोर्स है इस सोर्स से भी आउट हो जा रहा है और यहां से इस डायोड पे भी चला जा रहा है। डायोड के इस पॉइंट पे तो आउट होगा नहीं क्योंकि इधर के थोड़ा पॉइंट है तो इधर से। और जब मैं एडेप्टर को लगा रहा हूं ना, जिस वजह से क्या हो रहा है कि एडेप्टर लगाने के बाद एडेप्टर की सप्लाई ड्रॉप हो जा रही है। क्या हो जा रहा है, एडेप्टर की सप्लाई ड्रॉप हो जा रही है। तो इस कंडीशन में क्या हो रहा है कि 11 वोल्ट जो बैटरी का है, बैटरी सेक्शन को डिसेबल ही नहीं कर पा रहा है, तो ये इनेबल नहीं हो पा रहा है, जिस वजह से यानी वोल्टेज सेक्शन इस वजह से काम नहीं कर पा रहा है, जिस वजह से ये प्रॉब्लम फेस करने को मिल रहा है। तो यहाँ पर जो ये हमारा मॉस्फेट लगा हुआ है वो पी चैनल का लगा हुआ है। तो इस मॉस्फेट को भी हमें चेक करना पड़ेगा, कहीं ये मॉस्फेट खराब होगा उससे भी ये प्रॉब्लम आएगा। तो पहले मॉस्फेट को चेक करना है, then उसके बाद उससे जो गेट से रिलेटेड जो कंपोनेंट्स है उस कंपोनेंट्स को चेक करना है।
अगर मॉस्फेट ठीक हुआ तो हम गेट से चलेंगे, जो कि देखेंगे यहाँ पर काम हो रखा है इस बोर्ड पे। और यहाँ पर मैं देखूं तो यहाँ पर कंटिन्यूटी पॉइंट पर सेट करते हैं इसको। और पहला डायोड, तो डायोड हमारा क्या है, ओके है वोल्टिंग सेक्शन का। और ये मॉस्फेट है, ये मॉस्फेट हमारा देखिए शॉर्ट है। ये मॉस्फेट क्या है, वोल्टिंग सेक्शन का शॉर्ट है। तो शॉर्टिंग कंडीशन के वजह से ही ये काम मेरे ख्याल से नहीं कर रहा होगा। तो सबसे पहले आपको इस मॉस्फेट को चेंज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, मॉस्फेट को चेंज करना पड़ेगा। तो पी चैनल का मॉस्फेट किसी भी बोर्ड से निकाल के हम लगा सकते हैं। जैसे कि ये गन टाइप का बोर्ड है तो इसमें ज़्यादातर पी चैनल का मॉस्फेट आता है, जो कि यहाँ पर लगा होता है। तो मैं इस मॉस्फेट को एक बार कंफर्म करूंगा कि ये पी चैनल का है या एन चैनल का है। Drain to source one side value होगा और दूसरे साइड से पलट के लगाने पर वैल्यू नहीं होगा। ये पी चैनल का ही मॉस्फेट है, तो इसका मॉस्फेट हम निकाल के इस बोर्ड में लगा देंगे। तो पहले हमें इस मॉस्फेट को क्या करना है, हीट करना पड़ेगा। हीट करने के बाद इस मॉस्फेट को हम निकाल लेंगे बोर्ड से। तो मैंने इस मॉस्फेट को यहाँ से निकाल दिया है और इस बोर्ड का मॉस्फेट पहले चेक कर लेते हैं, पता चले ये भी खराब होगा तो सेम प्रॉब्लम फेस करने को मिलेगा हमें। तो ये तो ओके है, अभी तो चेक किया ही था। तो ये बोर्ड जो है अब यहाँ से इस मॉस्फेट को निकालना है। ये अब यहाँ से इस मॉस्फेट को हमें लगाना होगा और मैं यहाँ से इसको लगा देता हूँ इस बोर्ड को। तो इस बोर्ड से मैंने मॉस्फेट निकाल के इस बोर्ड में तो मैंने लगा दिया है। बोर्ड में अब देख लेते हैं कि बीप अभी भी कर रहा है क्या। ठीक है, यानी अब हम यहाँ पर बैटरी को लगाते हैं। बैटरी को लगाने के बाद फिर यहाँ से चेक करेंगे कि सप्लाई कॉमन पॉइंट तक ही होना चाहिए। यहाँ से वोल्टेज पे सेट करेंगे, कॉमन पॉइंट पे सप्लाई है और इस मॉस्फेट पे सप्लाई होगा और इसके सोर्स से आउट नहीं होना चाहिए। यहाँ सोर्स से भी आउट हो रहा है, ठीक है। यानी ये मॉस्फेट तो हमारा ठीक है, जब इसके गेट पे आएगा तब ये काम करना बंद हो जाएगा, क्योंकि एज अ डायोड का काम कर रहा है अभी ये, इसलिए सप्लाई क्या हो रहा है, आउट हो रहा है। तो यहाँ से क्या करना है आपको, एडेप्टर को लगाने के बाद यहाँ पर क्या होना चाहिए, 19 वोल्ट, तभी ये काम करेगा, अदरवाइज ये काम नहीं करेगा।
देखिए 19 वोल्ट की सप्लाई बन गया, चार्जिंग एलईडी ग्लो हो गई। यानी प्रॉब्लम हमारा किस चीज का था? मॉसफेट का था। यानी वोल्टिन सेक्शन का जो मॉसफेट था उस मॉसफेट का ये प्रॉब्लम था, और ये प्रॉब्लम क्या हो चुका हमारा, सॉल्व हो चुका है। तो इसी तरीके से इसमें चेक करेंगे अब दोबारा से डिस्प्ले के ऊपर। तो अभी क्या करना है, अपने को असेंबल करना है इसमें। तो यहाँ से मैं इसके अंदर फिट करूँगा, जो भी चीज़ें हैं इसके अंदर कनेक्ट करना है। यहाँ से मैं इसमें कनेक्ट करता हूँ और डिस्प्ले मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर आ रहा है या चार्जिंग का प्रॉब्लम जो था हमारा वो सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। अगर नहीं हुआ होगा तो हम आगे के सेक्शन पे फिर काम करेंगे, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप ही आपको क्या करना है, फॉलो करना करना है। और यहाँ से मैं एचडीडी को भी कनेक्ट कर देता हूँ और यहाँ से एक्चुअली ये दूसरे का हार्ड ड्राइव है, क्योंकि जिस कस्टमर ने दिया था उसका मेरे पास पासवर्ड इसका पता नहीं था, तो मैं दूसरा हार्ड ड्राइव लगा के ही आप लोगों को दिखा पा रहा हूँ। तो यहाँ से मैं इसको हार्ड ड्राइव को कनेक्ट कर लूँगा। तो अनलॉक करके इसको लॉक को अच्छे से इसमें लगा देना है इस तरीके से। तो ये लॉक हो चुका है। अब यहाँ से हम सिस्टम को ऑन कर लेंगे और बैटरी को मैं लगा देता हूँ यहाँ पे। तो इस तरीके से इसको लगा देंगे। लगाने के बाद अब मैं दोबारा से आपको इस चेक करके दिखाता हूँ कि ये प्रॉब्लम जो था हमारा वो रिजॉल्व हुआ या नहीं हुआ है। तो जैसे कि देख रहे हैं कि बैटरी पहले लगा हुआ था, अडेप्टर लगा रहे थे तो इसका लाइट क्या हो रहा था, ग्लो नहीं हो रहा था। देखिए लाइट ग्लो हो गया यहाँ पर। और मैं यहाँ से सिस्टम को ऑन करता हूँ तो इसका मतलब ये प्रॉब्लम हमारा लगता है सॉल्व हो चुका है। तो चार्जिंग यहाँ पे कनेक्टेड दिखा रहा है, यानी ये प्रॉब्लम जो है हमारा सॉल्व हो चुका है। और यहाँ से मैं स्टार्ट करता हूँ। तो इस तरीके से यहाँ पर देखेंगे कि अभी अब जो है हमारा चार्जर कनेक्ट तो हो रहा है, तो अब यहाँ से दो फॉल्ट हो सकते हैं। देखिए मैं से जैसे अडेप्टर को निकाला तो बैटरी क्रॉस का निशान, यानी बैटरी भी ख़राब यहाँ पर दिख रहा है मेरे को। और यहाँ पे जैसे मैं इसको कनेक्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पर देखिए चार्जिंग उठा भी लिया है, यानी एडेप्टर पे भी अब ये स्विच हो रहा है, यानी बैटरी मोड पे भी चला जा रहा है और ये एडेप्टर मोड पे भी आ जा रहा है, दोनों मोड पे आ रहा है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि बैटरी अभी क्रॉस का निशान आ रहा है। क्या आ रहा है? बैटरी का क्रॉस का निशान आ रहा है। तो बैटरी डिटेक्ट के बारे में मैं तो वीडियो बना रखा हूँ, ये पिछले वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि बैटरी डिटेक्शन का भी प्रॉब्लम है, तो वो प्रॉब्लम आगे अभी सॉल्व करेंगे तो दिखाएंगे आपको हम।
अदरवाइज पिछले वीडियो से भी देख के आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अदरवाइज इसमें दो सिचुएशन होते हैं बैटरी डिटेक्ट नहीं होने का, या तो बैटरी खराब होता है तब डिटेक्ट नहीं होता है, या जब आईओ पे से सप्लाई जो होता है यहाँ पर जीरो नहीं होता तब ये प्रॉब्लम होता है। तो इसमें जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम तो हमने सॉल्व कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसके नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। देन वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा एंड Share कीजिए। Thank you so much.